नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और घर पर थोड़ी सी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो जैसा कि आप सभी को पता है, हमने बीएससी पार्ट सेकंड के लिए यूनिट सेकंड का लेक्चर नंबर टेन शुरू लेक्चर नाइन तक हम पढ़ चुके हैं। आज हम लेक्चर नंबर टेन पढ़ने वाले हैं। पिछले लेक्चर्स में हमने पढ़ा था एल्कोहल्स, मोनोहाइड्रिक एल्कोहल्स के बारे में, उनके मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, उनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, कैसे रिएक्शंस देते हैं, उनका ऑक्सीडेशन कैसे होता है, अल्कोहल के ऑक्सीडेशन पर क्या मिलता है, इस तरह के कुछ रिएक्शंस देखे थे। और हमने देखा था कि अल्कोहलों में विभेद कैसे किया जाए, यानी कैसे पहचाना जाए कि ये मोनोहाइड्रिक है, डाईहाइड्रिक है, सॉरी प्राथमिक है, द्वितीयक है या तृतीयक है, तो किस तरह से इनकी पहचान की जाए, इन सब तरीकों के बारे में देखा था। ठीक है, तो हम आज के लेक्चर में तो हम आज के लेक्चर में हम देखने वाले हैं मोनोहाइड्रिक अल्कोहल्स हम पढ़ चुके हैं, तो आज हम पढ़ने वाले हैं डाईहाइड्रिक अल्कोहल्स। क्या पढ़ने वाले हैं हम आज? Dihydric alcohols. तो यहाँ डालेंगे। आज जो हम हमारा टॉपिक शुरू करने वाले हैं वो है, जस्ट अ मिनट, माइक निकल गया, वो है डाई हाइड्रिक डाईहाइड्रिक अल्कोहल। जैसे हमने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल पढ़े थे, वहाँ पर क्या था, एक हाइड्रोक्सिल समूह था। अब ये डाईहाइड्रिक आ गए, यहाँ पर कितने हाइड्रोक्सिल समूह होंगे? दो हाइड्रोक्सिल समूह होंगे। लेकिन एक डिफरेंस है, यहाँ पर दो हाइड्रोक्सिल समूह होंगे लेकिन दोनों हाइड्रोक्सिल समूह एक ही कार्बन पर उपस्थित नहीं हो सकते। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे इनके बारे में कि जिन जिन कार्बनिक यौगिकों में जिन कार्बनिक यौगिकों में दो हाइड्रोक्सिल समूह अलग अलग कार्बन पर उपस्थित होते हैं, अलग अलग कार्बन पर उपस्थित होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं हम? उन्हें डाईहाइड्रिक अल्कोहल, उन्हें डाईहाइड्रिक अल्कोहल कहते हैं।
कहते हैं। यानी कि कितने हाइड्रोक्सिल समूह होने चाहिए? डाई, डाई माने दो, तो हाइड्रोक्सिल समूह होने चाहिए दो, लेकिन अलग-अलग कार्बन पर उपस्थित होने चाहिए। एक ही कार्बन पर आप, आप कह दो एक ही कार्बन पर हमने तो दो हाइड्रोक्सिल समूह लगा दिए, क्योंकि आप तो महान हो, आप तो कह दोगे नहीं हम तो एक ही कार्बन पर दो हाइड्रोक्सिल समूह लगाएंगे। भाई लगा दो, आप तो महान हो, आप तो कुछ भी कर सकते हो, एक ही कार्बन पर दो हाइड्रोक्सिल समूह भी लगा सकते हो। लेकिन एक ही कार्बन पर दो हाइड्रोक्सिल समूह क्या स्थिर, आ, क्या ये स्टेबल होंगे? क्या ये स्टेबल है? क्यों स्टेबल नहीं है भाई? ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं? लोन पेयर क्या है यहाँ पर? लोन पेयर। दो हाइड्रोक्सिल समूह पास पास होंगे तो ये लोन पेयर क्या करेंगे? एक दूसरे को, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, दूर भगाने की कोशिश करेंगे। और जब दूर भगाने की कोशिश करेंगे तो एक ही कार्बन पर दो हाइड्रोक्सिल समूह तो नहीं रह सकते। तो क्या होगा? इस प्रतिकर्षण के कारण यहाँ से पानी बाहर निकल जाएगा। क्या हो जाएगा? यहाँ से पानी बाहर निकल जाएगा और बचेगा क्या? बचेगा ये, क्या बन गया ये? कार्बोनिल समूह। ठीक है, तो यानी कि जो एक ही कार्बन होता है इनको बोला जाता है जेम डाइओल। जेम डाइओल, जब एक ही कार्बन पर दो हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित होते हैं तो उनको बोला जाता है जेम डाइओल। जेम या पूरा नाम है जेम का जेमिनल। जब एक ही कार्बन पर होते हैं उनको बोलते हैं जेमिनल, और जब अगल बगल वाले कार्बन पर होते हैं तो उनको बोलते हैं विसिनल। ठीक है, तो ये जेमिनल डाइओल है। यहाँ पर प्रतिकर्षण की वजह से ये स्टेबल नहीं होगा, एच टू ओ का बाहर निकालेगा और कार्बोनिल समूह में चेंज हो जाएगा। तो ये डाईहाइड्रिक अल्कोहल की कैटेगरी में नहीं आएगा। तो हम एक ही कार्बन पर दो हाइड्रोक्सिल समूह नहीं लगा सकते, इसीलिए मैंने क्या लिखा है, अलग-अलग कार्बन पर उपस्थित होते हैं उन्हें डाईहाइड्रिक अल्कोहल कहते हैं। यानी कि हाइड्रोक्सिल समूह अलग-अलग कार्बन पर उपस्थित होने चाहिए। ठीक है भाई, आगे चलते हैं। इन्हें एक कॉमन नेम से भी जानते हैं, या तो इनको डाईहाइड्रिक अल्कोहल बोलो या तो फिर इन्हें क्या बोलते हैं, इन्हें ग्लाइकॉल, क्या कहते हैं, इन्हें ग्लाइकॉल भी कहते हैं। दूसरा नाम क्या है इनका, ग्लाइकॉल। तो अगर मैं नाम ले रही हूँ ग्लाइकॉल, या कोई भी आपके सामने नाम ले रहा है कि आपको क्या लेना है, ग्लाइकॉल लेना है, तो ग्लाइकॉल का मतलब क्या होता है, डाईहाइड्रिक अल्कोहल, यानी ऐसा कार्बनिक यौगिक जिसमें दो हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित होते हों, तो इन्हें ग्लाइकॉल भी कहते हैं। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं, ये इस तरीके से हो सकते हैं, हो सकता है पास-पास वाले कार्बन पर दो हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित हों, ये वन, ये टू, ये कैसे हैं? वन टू पोजीशन पर हो। ये हो सकता है कि दोनों हाइड्रोक्सिल समूह वन टू पोजीशन पर हो, ये भी हो सकता है तीन कार्बन है, तीन कार्बन है तो हो सकता है एक तो यहाँ हो पहले पर हो और एक लास्ट पर हो, ऐसे भी हो सकता है। यानी कौन से कार्बन, पहले, दूसरे, तीसरे, तीन कार्बन है तो वन थ्री भी हो सकते हैं। डाईऑल वन टू भी हो सकते हैं, dihydric अल्कोहल कह लो या ग्लाइकॉल कह लो, तो जो ग्लाइकॉल हैं वन टू भी हो सकते हैं, वन थ्री भी हो सकते हैं, या ये भी हो सकता है चार हो तो पहले और चौथे पर मौजूद हो, तो ये क्या है वन फोर। तो ज़रूरी नहीं कि अगल बगल वाले कार्बन पर ही हाइड्रोक्सिल समूह मौजूद हो, हो सकता है वन थ्री पोजीशन पर हो, हो सकता है वन फोर पोजीशन पर हो, हो सकता है वन टू पोजीशन पर हो। तो ये जो हमारे एल डाइऑल होते हैं जिनमें वन टू पोजीशन पर हाइड्रोक्सिल समूह लगे होते हैं, इनको बोलते हैं अल्फा ग्लाइकॉल। क्या बोलते हैं? जिनमें दोनों हाइड्रोक्सिल समूह वन टू पोजीशन पर होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? अल्फा ग्लाइकॉल कहते हैं, ठीक है। और जहां पर वन थ्री पोजीशन पर हाइड्रोक्सिल समूह होते हैं इनको बोलते हैं बीटा ग्लाइकॉल। ये अल्फा ग्लाइकॉल, ये बीटा ग्लाइकॉल और इन्हें बोला जाता है गामा ग्लाइकॉल, ठीक है। यानी कि जब अगर हमारे हाइड्रोक्सिल समूह वन टू पोजीशन पर होंगे तो उन्हें बोलते हैं हम alpha glycol, one three position पर होंगे बीटा ग्लाइकॉल और वन फोर पोजीशन पर होंगे तो गामा ग्लाइकॉल बोलते हैं, ठीक है। अब इंट्रोडक्शन तो देख लिया हमने इनका, अब हम इनका नामकरण भी देख ले कि इनका नामकरण कैसे करते हैं। तो अगला हम देखेंगे नामकरण, नॉमेनक्लेचर। जैसा कि हमने पिछली बार भी पढ़ा था, नॉमेनक्लेचर दो तरीके से किया जाता है, एक तो आईयूपीएसी पद्धति से किया जाता है और एक सामान्य यानी कि ट्रिवियल सिस्टम है, रूढ़ पद्धति है जिसमें हम उनको कॉमन नेम से जानते हैं और ज़्यादातर रिएजेंट्स को हम जो जानते हैं वो कॉमन नेम से ही जानते हैं। उनके आईयूपीएसी नेम से कम बुलाया जाता है उनको, उनके कॉमन नेम से ज़्यादा बुलाया जाता है। तो आपको कॉमन नेम की भी जानकारी होनी ज़रूरी है और आईयूपीएसी नेम कैसे दिया जाता है उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो हम करेंगे नामकरण करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे, सबसे पहले हम शुरू करेंगे सामान्य नाम से, कॉमन नेम से। इनको हम कॉमन नेम कैसे देते हैं? तो यहाँ पर हमको तीन तरह के ग्लाइकोल दिख रहे हैं, one two, one three, one four, alpha, beta, gamma. तो इनके नामकरण के भी तरीके अलग अलग हैं। जो हमारे अल्फा ग्लाइकोल हैं, ये जो हमारे अल्फा ग्लाइकोल हैं, इनका नामकरण अलग तरीके से किया जाता है। और ये जो बीटा और गामा ग्लाइकोल है, इन दोनों का नामकरण सेम सेम, मतलब इनका तरीका सेम है। कॉमन नेम जो देने का तरीका है वो इन दोनों का सेम है, बस यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट है अल्फा ग्लाइकोल में। तो सबसे पहले हम देखेंगे अल्फा ग्लाइकोल की बात करते हैं।
अल्फा ग्लाइकोल, इनका नामकरण हम कैसे करते हैं? तो जब भी हम अल्फा ग्लाइकोल की बात कर रहे हैं, यानी कि वन टू हाइड्रोक्सिल समूह की बात कर रहे हैं, तो इनका जो नामकरण है, जिस एल्कीन से इनका निर्माण हुआ है, यानी कि इनके निर्माण में जिस एल्कीन का प्रयोग हुआ है उसके नाम के नाम पर किया जाता है। क्या मतलब है? यहाँ पर पहले हम लिखें, इनका नाम इनको बनाने वाली बनाने वाली एल्कीन के नाम पर दिया जाता है। क्या मतलब है भाई इसका? अल्फा ग्लाइकोल का नाम इनको बनाने वाली एल्कीन के नाम पर दिया जाता है। एल्कीन से बनते हैं। हम देखेंगे आगे जब मेथड्स पढ़ेंगे तब हम देखेंगे कि एल्कीन से हम डाइओल कैसे बनाएंगे, लेकिन अभी हम देखते हैं कि इनको बनाने वाली एल्कीन के नाम पर कैसे। जैसे फॉर एग्जांपल हमने ये ले लिया C H two C H two O H O H, ये ग्लाइकोल है, दो कार्बन है, अगल बगल वाले कार्बन पर हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित है, तो ये किससे बना होगा? C H two C H two है, अगर मैं ओ एच हटा दूं तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा? डबल बॉन्ड लगाना पड़ेगा। तो ये किससे बना होगा? ये बना होगा इथिलीन। इसका नाम क्या है? इथिलीन। इथिलीन है। तो जब इसका नाम इथिलीन है तो इसको हम क्या नाम देते हैं? इथिलीन ग्लाइकोल। इसका कॉमन नेम क्या है? इथिलीन ग्लाइकोल। किससे बना है ये? इथिलीन से बना है, इसलिए इसका नाम किसके नाम पर दिया जाएगा? जिस एल्कीन से ये बना है। कौन सी एल्कीन से बना है? इथिलीन। तो इसके नाम में क्या आएगा? इथिलीन। और यहाँ पर डाई ऑल लगे हुए हैं, वन टू पोजीशन पर दो हाइड्रोक्सिल समूह लगे हुए हैं, वन टू पोजीशन पर दो हाइड्रोक्सिल समूह लगे हुए हैं। इनका कॉमन नेम क्या है? ग्लाइकोल। जितने भी dihydric अल्कोहल होते हैं उनको क्या बोलते हैं? ग्लाइकोल। किससे बना है? इथिलीन से बना है, इसलिए इसका नाम क्या हो गया? इथिलीन ग्लाइकोल। यानी कि इनका नामकरण हमें किसके आधार पर करना है? जिस एल्कीन से इनका निर्माण हुआ है उनके आधार पर। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। मैं मिटा देती हूँ, नोट कर लिया होगा आपने, समझ में आया होगा। आगे चलते हैं। चुप कर लो इससे। अगर ऐसे दिया हो C S three C S two C H two O H O H. अभी भी ये वन टू डायोल है, अल्फा ग्लाइकॉल है इसका मतलब। अल्फा ग्लाइकॉल है, इसका मतलब इसका नामकरण मुझे कैसे करना है, कॉमन नेम इसका कैसे आएगा, जिस एल्कीन से ये बना होगा। तो अगर मैं ये डबल बॉन्ड हटा दूं तो एक दो तीन, ये ओ एच हटा दूं तो यहाँ पर क्या आएगा, ओ एच हटा दूं तो यहाँ क्या आएगा, एल्कीन आएगा। एक दो तीन कार्बन है, तीन कार्बन से कौन सी एल्कीन बनती है, प्रोपीन बनती है। तो इसका मतलब जैसे ही मैंने ओ एच लगा दिया ये ग्लाइकॉल बन गया। किससे बना है, प्रोपीन से बना है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, प्रोपिलीन, प्रोपिलीन ग्लाइकॉल। क्या नाम हो जाएगा इसका, प्रोपिलीन ग्लाइकॉल। ऐसे ही अगर ये हो C H three C H two C H C H two O H O H, तो यहाँ पर ओ एच ओ एच हटा दूँ, वहाँ पर डबल बॉन्ड आया होगा, है ना। तो अगर मैं ओ एच हटा दूँ, डबल बॉन्ड आया होगा, तो कितने कार्बन है यहाँ पर, चार कार्बन। चार कार्बन होगा तो क्या होगा, ब्यूटीन। यानी कि ये जो ग्लाइकॉल है किससे बना होगा, ब्यूटीन से बना होगा। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा ब्यूटिलीन ग्लाइकॉल, ब्यूटिलीन ग्लाइकॉल। अगर ऐसा हो C S three C S three C S two O H O H, ऐसा हो तो अगर मैं ये दो हाइड्रोक्सिल समूह हटा दूं तो यहाँ पर डबल बॉन्ड रहा होगा, यहाँ पर डबल बॉन्ड रहा होगा। कितने कार्बन है, एक दो तीन चार। क्या है ये, ये आइसोब्यूटीन है। क्या है ये, ब्यूटीन। चार कार्बन है तो ब्यूटीन, लेकिन कौन सी, नॉर्मल ब्यूटीन तो नहीं है ये, नॉर्मल ब्यूटीन तो वो है। तो ये कौन सी ब्यूटीन है, आइसोब्यूटीन है। तो ये डबल बॉन्ड हटा दूंगी, यहाँ पर ओ एच, ओ एच किससे बना है, ये आइसोब्यूटीन से बना है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, आइसोब्यूटिलीन ग्लाइकॉल। नाम क्या हो गया इसका, आइसोब्यूटिलीन ग्लाइकॉल। यानी कि जो अल्फा ग्लाइकॉल है उनका नाम हम उस पे उस एल्कीन के नाम पर देते हैं जिनसे इनका फॉर्मेशन हुआ है। तो इस तरीके से तो अल्फा ग्लाइकॉल का नामकरण किया जाता है। अब बीटा ग्लाइकॉल का देखें, बीटा और गामा, तो हम लिख सकते हैं अगले पॉइंट में बीटा और गामा, बीटा और गामा ग्लाइकॉल का नाम, ग्लाइकॉल का नाम पॉलीमिथिलीन ग्लाइकॉल, होता है। बीटा और गामा ग्लाइकोल जो होंगे उनका नाम क्या होता है? उनका नाम क्या होता है? पॉलीमिथिलीन ग्लाइकोल। ये मिथिलीन क्या होता है भाई? जब हम ऐसे लिखते हैं तो ये होता है मिथाइल। क्या होता है? मिथाइल। हिंदी में क्या बोलते हो तुम? मैथिल। लेकिन अगर मैं इसमें से एक हाइड्रोजन हटा दूं, सी एच टू ग्रुप रखूं, तो ये क्या होता है? ये होता है मिथिलीन। ये जो सी एच टू होता है इसको क्या बोलते हैं? मिथिलीन। मिथिलीन। तो जहाँ पर भी सी एच टू आएगा, जो सी एच टू कार्बन होता है उसको मिथिलीन कार्बन कहा जाता है। मिथिलीन, ये मिथाइल है मैथिल, और ये मिथिलीन है। अगर सी एच होता तो मिथाइन होता। क्या होता? मिथाइन होता। तो इनको क्या कहा जाता है? मिथिलीन ग्लाइकॉल कहा जाता है। मतलब इसका क्या मतलब हुआ भाई, देखते हैं क्या मतलब हुआ। जैसे हमने ये ले लिया, तीन कार्बन है, एक यहाँ पर OH लगा है, एक यहाँ पर। बीटा ग्लाइकॉल ले रहे हैं, बीटा ग्लाइकॉल में तो वन थ्री आते हैं। बीटा ग्लाइकॉल कौन से होते हैं? वन थ्री वाले। तो वैलेंसी पूरी कर दो, C H two, C H two, C H two. तो अभी तो मैंने नाम दिया था सी एच टू कार्बन जो होता है उसको क्या बोलते हैं? मिथिलीन। ये भी सी एच टू है, ये भी सी एच टू, ये भी सी एच टू। तो यहाँ पर मिथिलीन है। पॉली का मतलब क्या होता है? बहुत सारे, यानी कि डिपेंड करता है कि जो हमने ग्लाइकोल लिया उसके अंदर कितने कार्बन हैं। तो यहाँ पर कितने कितने कार्बन हैं? तीन कार्बन हैं। तो पॉली की जगह पर क्या आएगा? ट्राई। पॉली का मतलब होता है दो से एक से, मतलब एक से ज़्यादा होने चाहिए, दो हो, दो भी नहीं, दो से ज़्यादा होने चाहिए। कितने होने चाहिए? दो। दो होंगे तो फिर अल्फा में चले जाएंगे ना। तो दो से ज़्यादा कार्बन होने चाहिए। तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, पाँच हो सकते हैं, छः हो सकते हैं, सात हो सकते हैं, है ना। तो इसी तरह से यहाँ पर देखें तो कितने कार्बन है? तीन कार्बन है, और तीनों ही कार्बन कैसे? मिथिलीन। तो काउंट करेंगे, पॉली की जगह क्या आएगा? ट्राई। कितने मिथिलीन है? तीन मिथिलीन है, तो तीन के लिए ट्राई। फिर मिथिलीन ग्लाइकोल, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? इसका नाम हो जाएगा ट्राई मिथिलीन ग्लाइकोल। क्या हुआ इसका नाम? ट्राई मिथिलीन ग्लाइकोल। ठीक है, अगर ऐसा हो तो। अब ये कौन सा ग्लाइकोल है? वन फोर ग्लाइकोल यानी गामा ग्लाइकोल। इनका भी नामकरण कैसे? पॉलीमिथिलीन ग्लाइकोल ही बोलेंगे। पॉलीमिथिलीन का मतलब मिथिलीन ग्रुप होने चाहिए बहुत सारे। कितने सारे वो डिपेंड करता है हमने कौन सा लिया है। तो यहाँ देखें एक दो तीन चार, तो पॉली की जगह ये कौन सा मिथिलीन है? टेट्रा मिथिलीन। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? इसका नाम हो जाएगा टेट्रा मिथिलीन ग्लाइकोल। क्या नाम हो गया इसका? इसका नाम हो गया टेट्रा मिथिलीन ग्लाइकोल। तो जो बीटा और गामा ग्लाइकोल होते हैं उनका नामकरण किसके नाम पर दिया जाता है? कि पॉलीमिथिलीन। उनका नामकरण कैसे किया जाता है? पॉलीमिथिलीन ग्लाइकोल से किया जाता है। यानी कि जितने भी मिथिलीन ग्रुप होंगे, अगर तीन हैं तो ट्राई, चार हैं तो टेट्रा, पाँच होंगे तो पेंटा, तो जितने भी मिथिलीन ग्रुप होंगे उनके नाम के आधार पर किया जाता है, तो उनको बोला जाता है पॉलीमिथिलीन ग्लाइकोल। तो बीटा और गामा को क्या बोला जाता है? पॉलीमिथिलीन ग्लाइकोल। तो इस तरह से इनके सामान्य नाम दिए जाते हैं। ये तो सामान्य नाम का तरीका था। अब आईयूपीएसी में भी देख लेते हैं, नोट कर लीजिए जल्दी से। ये सामान्य नाम है, अब आईयूपीएसी देखेंगे, नोट कर लीजिए आप जल्दी से, मिटा देती हूँ। आईयूपीएसी में देख लेते हैं। आईयूपीएसी, अब आईयूपीएसी में इनको नोमेनक्लेचर कैसे किया जाता है? जैसे हमने मोनोहाइड्रिक में किया था, बिल्कुल वैसे ही किया जाता है। देखते हैं लॉन्गेस्ट चेन, मतलब जो कार्बन चेन है उसमें कितने कार्बन हैं उसके आधार पर, और जो ग्रुप लगे हुए हैं फिर देख लेते हैं उसमें डाई ऑल जोड़ा जाता है, क्योंकि दो हाइड्रोक्सिल समूह है इसलिए डाई ऑल जोड़ा जाता है। तो इनका जो आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर है वो कैसे किया जाता है? एल्केन डाई ऑल, एल्केन डाई ऑल कैसे किया जाता है? एल्केन डाई ऑल, यानी कि जो भी एल्केन है, जो भी एल्केन रहेगा, तीन कार्बन वाला है तो प्रोपेन, चार कार्बन वाला है तो ब्यूटेन, पाँच कार्बन वाला है तो पेंटेन, और उसमें क्या लगेगा? डाई ऑल, और उसकी पोजीशन, जैसे डाई ऑल कौन सा है? वन टू डाई ऑल है, वन थ्री डाई ऑल है, वन फोर डाई ऑल है, वो लगेगा। तो हम देखते हैं कैसे। जैसे अभी हमने ये लिया था C S two C S two C S two O H O H, इसका आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर करना है तो कैसे करेंगे? लॉन्गेस्ट चेन देखेंगे, वन टू थ्री, चाहे इधर से नंबरिंग कर लो चाहे इधर से कर लो, सेम ही रहेगा। और वन और थ्री पोजीशन पर क्या लगा है? दो हाइड्रोक्सिल समूह लगे हैं, डाइऑल, तीन कार्बन है तो कौन सा एल्केन हो गया? प्रोपेन। तो इसके आधार पर कर दो एल्केन डाइऑल। तो यहाँ पर कौन सा एल्केन है? प्रोपेन है, ई हट जाएगा, propane one three diol, propane one three diol. Diol है लेकिन कौन सी पोजीशन पर है? वन और थर्ड पोजीशन पर है, तो one three diol, propane one three diol. Simply इनका नाम क्या होगा? एल्केन डाइऑल, और साथ में डाइऑल की पोजीशन, ठीक है। जैसे ये ले लें, इसका नामकरण करो, कैसे करेंगे? एल्केन डाइऑल, लॉन्गेस्ट चेन देखो, यहाँ से शुरू करेंगे, वन टू थ्री फोर, कितने कार्बन हैं? चार कार्बन है। चार कार्बन में कौन सा आएगा? ब्यूटेन वन थ्री डाइऑल। क्या नाम हो जाएगा इसका? Butane one three diol, butane one three diol. यहाँ अगर ऐसे दे दिया जाए, इसका नामकरण करें, एक ओ एच समूह यहाँ पर लगा हुआ है, यहाँ लगा हुआ है, एक ओ एच ग्रुप यहाँ लगा हुआ है, तो one two three four five six, six, यानी ये वन सिक्स डाइऑल है। आपने तो कहा कि अभी तो आपने बताया था वन टू होता है, वन थ्री होता है और वन फोर होता है, ये वन सिक्स कहाँ से आ गया भाई? वो तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप की पोजीशन पर डिपेंड करता है ना, कितने कार्बन है और हाइड्रोक्सिल ग्रुप कहाँ पर है। वन टू भी हो सकता है, वन थ्री भी हो सकता है, वन फोर भी हो सकता है, वन फाइव भी हो सकता है, वन सिक्स भी हो सकता है। बस नामकरण की बात रही तो केवल अल्फा ग्लाइकोल में नामकरण अलग तरीके से होता है, बाकी जो बीटा गामा डेल्टा जो भी आगे ग्लाइकोल आएंगे, यानी one three one four one five one six जितने भी ग्लाइकोल आएंगे उनका नामकरण कॉमन नेम, उनका नामकरण किससे दिया था, उनमें मिथिलीन ग्रुप कितने उसके आधार पर। अभी हमें इसका I U P S C nomenclature करना है, तो I U P S C nomenclature कैसे करेंगे? वही रूल्स लगेंगे जो हमने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल्स में देखे थे। लगाते हैं, सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन देखते हैं, तो देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, यही सबसे बड़ी लॉन्गेस्ट चेन होगी, है ना, यही होगी सबसे लॉन्गेस्ट चेन, इसके अलावा और तो कोई चेन नहीं है। लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें, दो पोजीशन पर दो मिथाइल ग्रुप लगे हैं, थर्ड पोजीशन पर एक मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है और एक कहाँ लगा हुआ है, फिफ्थ पोजीशन पर। तो पहले जो सब्सटीट्यूएंट्स लगे होते हैं, सब्सटीट्यूशन लगे होते हैं, उनको हम पहले नामकरण करते हैं ना, जो सब्सटीट्यूएंट लगे होते हैं उनका पहले नामकरण करते हैं, जो साइड चेन होती हैं। तो कहाँ पर लगा हुआ है, दो मिथाइल ग्रुप तो दो पर है, तो दो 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 बार आएगा, टू टू दो बार आएगा, क्योंकि सेकंड पोजीशन पर दो मिथाइल ग्रुप है, तो एक मिथाइल ग्रुप के लिए एक, दूसरे मिथाइल ग्रुप के लिए दूसरा, टू टू और कहाँ पर है थ्री, और कहाँ पर है फाइव। कौन सा ग्रुप है इन पोजीशंस पर, मिथाइल। इसका मतलब है दो पोजीशन पर, सेकंड पोजीशन पर, थर्ड पोजीशन पर और फाइव पोजीशन पर, यानी कि सेकंड पोजीशन पर दो मिथाइल ग्रुप, थर्ड पोजीशन पर, फाइव पोजीशन पर मिथाइल। और आगे कितने कार्बन है इसमें, छह कार्बन है, तो क्या हो जाएगा, Hexane one six diol, hexane one six diol. तो सिंपल सा नामकरण है एल्केन डाइऑल, लेकिन इसमें सब्सटीट्यूएंट्स लगे हुए थे। अगर सब्सटीट्यूएंट लगा दें तो पहले सब्सटीट्यूएंट का नामकरण किया जाता है, उसके बाद हमारा नॉर्मल अल्कोहल का नामकरण यानी एल्केन डाइऑल, इस तरह से इनका नामकरण किया जाता है। तो ये था इनका नामकरण। अब देखते हैं इनको बनाया कैसे जाता है, मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन देखते हैं, बता देती हूँ क्या देखने हैं, मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन। अगला टॉपिक है हमारा मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, बनाने की विधियां। मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, बनाने की विधियां, कैसे बनाया जाता है। अभी जब मैं नामकरण करा रही थी तो मैंने देखा था जिस एल्कीन से ये बनते हैं उस एल्कीन के नामकरण के उस एल्कीन के नाम के आधार पर इनका कॉमन नेम देता है। इसका मतलब एक हिंट तो तुमको वहीं से मिल गई कि इनका जो फॉर्मेशन होता है वो किससे होता है, एल्कीन से होता है। यानी एक मेथड तो ये है कि एल्कीन से बनाए। अब एल्कीन से हाइड्रोक्सिल कैसे बनेंगे? अगर हम एल्कीन, मैंने क्या किया था, डबल बॉन्ड हटाया और उसकी जगह दो हाइड्रोक्सिल समूह को जोड़ दिया था। यानी कि अगर मैं एल्कीन पर हाइड्रोक्सिल समूहों को जोड़ दूं तो उससे क्या बनेगी, तो उससे क्या बनेंगे, डाइऑल बनेंगे। यानी कि हाइड्रोजन, वो हाइड्रोक्सिल समूहों का क्या होना चाहिए, एडिशन, योग होना चाहिए हाइड्रोक्सिल समूहों का। और ये जो हाइड्रोक्सिल समूहों का योग होता है इसे क्या कहते हैं, इसे बोलते हैं हाइड्रोक्सिलेशन। क्या बोलते हैं? सबसे पहला मेथड जो हम पढ़ेंगे वो है हाइड्रोक्सिलेशन। हाइड्रोक्सिलेशन द्वारा किसका हाइड्रोक्सिलेशन, एल्कीन का हाइड्रोक्सिलेशन। हाइड्रोक्सिलेशन का मतलब क्या है, हाइड्रोक्सिलेशन ऑफ एल्कीन। हाइड्रोक्सिलेशन करना है एल्कीन का, यहाँ यहाँ पर लिख लेते हैं एल्कीन के, मिटाकर लिख देती हूँ, एल्कीन के हाइड्रोक्सिलेशन द्वारा, एल्कीन के हाइड्रोक्सिलेशन द्वारा। हाइड्रोक्सिलेशन यानी हाइड्रोक्सिलीकरण, हिंदी में बोलते हैं हाइड्रोक्सिलीकरण, मैंने इंग्लिश में लिख दिया है हाइड्रोक्सिलेशन, चाहे तो आप लिख लो। हाई, आप लोगों को बड़ा दिक्कत होती है, बड़ा दिक्कत होती है हिंदी इंग्लिश से। हाइड्रोक्सिलीकरण द्वारा, इंग्लिश में बोलते हैं by the hydroxylation of alkene. मतलब हाइड्रोक्सिलेशन का मतलब क्या होता है? हाइड्रोक्सिलेशन का मतलब है एडिशन ऑफ हाइड्रोक्सिल, योग होना किसका? हाइड्रोक्सिल समूहों का, हाइड्रोक्सिल समूह O H, bond O H, उसका योग एल्कीन के ऊपर, उसको बोला जाता है हाइड्रोक्सिलेशन। अभी हाइड्रोक्सिलेशन कैसे किया जाता है वो हमें देखना है। हाइड्रोक्सिलेशन करने के, यानी कि ये जो हाइड्रोक्सिलीकरण अभिक्रिया है, इसको करने के कई सारे तरीके हैं, कई सारे मेथड्स हैं। क्या-क्या मेथड्स हैं? सॉरी मेथड्स नहीं, मेथड्स तो कुछ ही हैं, देखते हैं। बहुत सारे रिएजेंट हैं, मेथड्स नहीं, बहुत सारे क्या हैं, रिएजेंट हैं। मुझे हाइड्रोक्सिलीकरण करना है एल्कीन का, इसके लिए कई सारे तरह के रिएजेंट्स आते हैं। जब आप एमएससी में चले जाओगे तो काफ़ी सारे रिएजेंट्स पढ़ोगे, हालांकि अभी भी हैं आपके कोर्स में, लेकिन कुछ हैं, जैसे कि कौन-कौन से हैं, जैसे कि है alkaline K M N O four, potassium permanganate का क्षारीय विलयन, alkaline K M N O four, potassium permanganate का क्षारीय विलयन, जिसे बोला जाता है वन परसेंट पोटेशियम परमैंगनेट का क्षारीय विलयन, या इसको एक और नाम से बोला जाता है, शायद सुना हो, बेयर अभिकर्मक, बेयर अभिकर्मक। तो पहले हाइड्रोक्सिलेशन कराया जाता है बेयर अभिकर्मक से, इससे भी हाइड्रोक्सिल समूह का एडिशन होता है, या फिर यूज होता है, एक तो रिएजेंट ये है, एक है osmium tetroxide O S O four, ये क्या है? ये है ऑस्मियम टेट्रोक्साइड। इन दोनों से हम पढ़ेंगे, आपके सिलेबस में है ये दोनों। इसके अलावा और भी रिएजेंट्स होते हैं, एल्कलाइन के एम एन ओ फोर है, ऑस्मियम टेट्रोक्साइड है, इसके अलावा प्रीवोस्ट रिएजेंट होता है, वुडवर्ड रिएजेंट होता है, उनसे भी हम क्या करते हैं, एल्कीन का हाइड्रोक्सिलेशन करते हैं। जब आप हायर यानी एमएससी में चले जाएंगे तब आप काफ़ी सारे रिएजेंट्स पढ़ेंगे जिनसे हम एल्केन का हाइड्रोक्सिलेशन कर सकते हैं। लेकिन अभी आपको कौन-कौन से पढ़ने हैं, एल्कलाइन के एम एन ओ फोर और ऑस्मियम टेट्रोक्साइड। ठीक है, तो बारी बारी से देखेंगे। सबसे पहले हम एल्कलाइन के एम एन ओ फोर से देखेंगे, उसके बाद ऑस्मियम टेट्रोक्साइड से देखेंगे। ठीक है, तो देखते हैं।
देखते हैं क्या है। एल्कलाइन के एम एन ओ फोर, या हिंदी में लिखें वन परसेंट क्षारीय के एम एन ओ फोर। बहुत से बच्चों को तो के एम एन ओ फोर का नाम भी नहीं पता होगा, तो इसका नाम है potassium permanganate, potassium permanganate. तो वन परसेंट क्षारीय के एम एन ओ फोर को किसके साथ रिएक्शन कराएँगे? एल्कीन। अच्छा, इसको देख के आपको कुछ और चीज़ याद आ रही है, ट्वेल्थ में आपने कुछ किया होगा, कुछ एल्कीन का टेस्ट होता है या पढ़ा होगा कि जो एल्कीन होती हैं उनकी पहचान करने के लिए कि इसमें एल्कीन मौजूद है या हमें जो सॉल्यूशन दिया उसके अंदर एल्कीन है या नहीं है, तो उसके लिए हम टेस्ट करते हैं। तो ऐसा टेस्ट करते हैं, कौन सा टेस्ट करते हैं याद है आपको? इसको देख के याद आ गया होगा, K M N O four. K M N O four का टेस्ट करते हैं हम। जैसे अगर हमें पहचानना है कि ये जो हमें दिया हुआ है सॉल्यूशन इसके अंदर एल्कीन है या नहीं, तो हम क्या करते हैं उसमें पोटेशियम परमैंगनेट डालते हैं ड्रॉप वाइज, और देखते हैं कि अगर पोटेशियम परमैंगनेट डीकलराइज हो गया, मतलब पोटेशियम परमैंगनेट का कलर उड़ गया, जैसे ही डाला हमने पोटेशियम परमैंगनेट का कलर गायब हो गया, तो इसका मतलब उसमें एल्कीन मौजूद है। यानी कि ये जो रिएक्शन हम कर रहे हैं ये एक्चुअल में क्या है, एल्कीन का टेस्ट है। एल्कीन का टेस्ट करने के लिए जो हम करते हैं वो ये वही है। हम क्या करते हैं, पोटेशियम परमैंगनेट अगर आपने कभी देखा हो, लैब में गए हो तो देखा होगा पोटेशियम परमैंगनेट जो होता है के एम एन ओ फोर बहुत ही डार्क कलर का, पर्पल कलर का, बहुत डार्क कलर का सॉल्यूशन होता है, जिसमें बहुत डार्क कलर होता है। जब हम इसको एल्कीन के सॉल्यूशन में डालते हैं, मतलब हमारे पास जो सॉल्यूशन दिया गया अगर उसमें एल्कीन है, हम जैसे ही इसमें ड्रॉप वाइज डालेंगे पोटेशियम परमैंगनेट, तो क्या होगा, जो पोटेशियम परमैंगनेट का इतना डार्क कलर था उसमें डालते ही क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा। इसका मतलब जो हमने लिया है सॉल्यूशन हमारा उसमें क्या है, एल्कीन है। तो एल्कीन के टेस्ट जो करते हैं वो किससे करते हैं, पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर से किया जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, वन परसेंट क्षारीय के एम एन ओ फोर का एल्कीन के साथ या की के एम एन ओ फोर की एल्कीन के साथ अभिक्रिया द्वारा, एल्कीन के साथ अभिक्रिया द्वारा डाइओल या dihydric अल्कोहल, डाइओल कुछ भी बोलो, डाइओल का निर्माण होता है। अच्छा, एक और चीज़ जो यहाँ से फिक्स है, क्या क्या लें एक और चीज़, क्षारीय के एम एन ओ फोर के एल्कीन के साथ अभिक्रिया द्वारा डाइऑल का निर्माण होता है। एल्कीन से कौन बनते हैं? One two diol. One two diol यानी कि ये जो बनेंगे, हम यहाँ पर जो बनाएंगे वो कौन से ग्लाइकॉल होंगे, कौन से डायोल्स होंगे, कौन से ग्लाइकॉल्स होंगे? ये होंगे अल्फा ग्लाइकॉल्स। कौन से होंगे? अल्फा ग्लाइकॉल्स। तभी तो हमने अल्फा ग्लाइकॉल्स का नामकरण जिस एल्कीन से बने तो उस आधार पर किया था, और जो एल्कीन से बने इसका मतलब कौन से, कौन बन रहे हैं? ये अल्फा ग्लाइकॉल बन रहे हैं। तो जो हम फॉर्मेशन कर रहे हैं, मेथड देख रहे हैं, वो किसका है? अल्फा ग्लाइकॉल का है। क्या बनेगा? डायोल का निर्माण होता है। कौन से डायोल बनेंगे? यहाँ लिख सकते हैं हम ब्रैकेट में वन टू डायोल, यानी कि अल्फा ग्लाइकॉल्स बनेंगे। क्या बनेंगे? अल्फा ग्लाइकॉल्स। और यहाँ पर लिख भी सकते हो तुम, ये जो एल्कलाइन के एम एन ओ फोर है, के एम एन ओ फोर है, इसका नाम क्या है? इसको एक और नाम से जाना जाता है बेयर अभिकर्मक। तो तुम कह सकते हो, कह सकते हो कि एल्कीन की जब हम बेयर अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो किसका निर्माण होता है? ग्लाइकॉल का निर्माण होता है। फॉर एग्जाम्पल हमने ये वाली एल्कीन ली, कौन सी है ये? इथिलीन, जिसका नामकरण हमने सबसे पहले किया था उसी को बनाते हैं, ठीक है। इथिलीन बनानी है, इसकी रिएक्शन कराऊंगी मैं के एम एन ओ फोर, कैसा एल्कलाइन सॉल्यूशन है, क्षारीय सॉल्यूशन है के एम एन ओ फोर का। क्या मिलेगा मुझे? C H two C H two, double bond हट जाएगा, उसकी जगह पर योग हो जाएगा किसका? हाइड्रोक्सिल समूह का। हाइड्रोक्सिलेशन हो गया, इसी को क्या बोलते हैं? योग होना हाइड्रोक्सिल समूह का, इसी को बोलते हैं हाइड्रोक्सिलीकरण, हाइड्रोक्सिलेशन। अब ये हुआ कैसे वो देखते हैं, चलो ये हाइड्रोक्सिलीकरण हुआ कैसे। ये है हमारे पास C S two double bond C S two और क्या है? के एम एन ओ फोर है। मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ, चार ऑक्साइड हैं, के plus M N O four पर कैसा चार्ज होगा? माइनस, है ना। तो मैं इसको ऐसे बना सकती हूँ, double bond O double bond O O minus K plus double bond O. ये क्या बन गया? के एम एन ओ फोर की स्ट्रक्चर। ओपन करके लिख दी मैंने, दिख रही होगी आपको। ये क्या है? के एम एन ओ फोर की स्ट्रक्चर है जिसे मैंने ओपन करके लिखा है। जैसा कि हम पहले के रिएक्शंस में देख चुके हैं, ये जो इथिलीन होता है, ये जो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसमें कभी काफ़ी सारे रिएक्शंस किए थे उनमें भी बताया था, पाई इलेक्ट्रॉन की वजह से ये किसकी तरह काम करता है? न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है। या मैंगनीज की ऑक्सीकरण अवस्था देखें तो मैंगनीज की ऑक्सीकरण अवस्था कितनी है? Minus two minus two minus two minus one, यानी कि कितनी हो गई? Plus seven. मैंगनीज क्या है? प्लस सेवन ऑक्सीकरण अवस्था में है ना। यहाँ पर ये, ये क्या है? ये न्यूक्लियोफाइल का काम करेंगे तो क्या होगा? ये पाई बॉन्ड अटैक करेगा ऑक्सीजन पर, ये लोन पेयर जाएगा, ये डबल बॉन्ड जाएगा कहाँ पर? मैंगनीज पर, यानी मैंगनीज पर इलेक्ट्रॉन जाएंगे। और ये जो डबल बॉन्ड है ये क्या करेगा? वापस से कार्बन पर अटैक करेगा, क्योंकि जैसे ये बॉन्ड यहाँ पर अटैक करेगा इस कार्बन पर क्या आ जाएगा? पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। जैसे ये बॉन्ड यहाँ से टूटकर इस ऑक्सीजन पर अटैक करेगा तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, तो ये डबल बॉन्ड यहाँ अटैक कर देगा। ये कॉन्सर्टेड अटैक होता है। कॉन्सर्टेड मतलब एकदम होता है, ऐसा नहीं step by step by step होता हो जैसे मैं बता रही हूँ ना। कॉन्सर्टेड, ये गया, ये यहाँ गया, ये यहाँ आया तुरंत, ठीक है। तो क्या बनेगा ये? ये बनेगा सी एच टू, या मैं ऐसे लिखूँ C H two C H two, किस पर अटैक किया? ऑक्सीजन पर। किस पर अटैक किया? ऑक्सीजन पर। ऑक्सीजन किससे जुड़ा हुआ है? मैंगनीज से। एक तरफ क्या है? ओ माइनस के प्लस, और एक तरफ क्या है? डबल बॉन्ड ओ। ये बना। ये कुछ पहचाना पहचाना सा नहीं लग रहा है। याद करो जब हम एल्को मोन डाई मोनोहाइड्रिक अल्कोहल्स पढ़ रहे थे तो वहाँ पर हमने ऐसा ही एक रिएजेंट लिया था क्रोमियम के साथ। यहाँ पर मैंगनीज की जगह क्या था? क्रोमियम। तो उसको नाम दिया था हमने क्रोमेट एस्टर, क्योंकि वहाँ पर मेटल कौन सा था? क्रोमियम। अब ये मैंगनीज के साथ बन रहा है तो इसका नाम क्या होगा? इसका नाम होगा मैंगनेट एस्टर। क्या बोलेंगे हिंदी में? मैंगनेट एस्टर, एस्टर। अब इसकी रिएक्शन हम किससे कराएंगे? एच टू ओ से। एच टू ओ लेंगे, ठीक है। एच टू ओ क्या करेगा भाई? ये है H two O. Sorry for the disturbance, एक फ़ोन आ गया था, ठीक है। कंटिन्यू करते हैं हम। क्या बोल रहे थे हम? हाँ, अब हम इस पर क्या करेंगे? एच टू ओ की रिएक्शन कराएंगे। एच टू ओ के पास क्या होते हैं? लोन पेयर। तो मैं इसका ये नाम है आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, मैं इसे हटा दूं क्योंकि मुझे एच टू ओ दिखाना है। चलो मैं इसे हटा देती हूँ, हिंदी वाला लिखा रहने देते हैं, ठीक है। यहाँ पर H two O, H two O, H two O के पास क्या है? लोन पेयर, लोन पेयर। तो ये लोन पेयर क्या करेंगे? ये लोन पेयर करेंगे मैंगनीज पर अटैक, ये बॉन्ड चला जाएगा इधर। ये लोन पेयर करेगा मैंगनीज पर अटैक, ये बॉन्ड चला जाएगा इधर, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा C H two, C H two, H two, H two, O minus, O minus plus क्या बन जाएगा? M N O minus K plus double bond O. यहाँ पर क्या है? ओ एच टू, यहाँ से लिख दूँ ओ एच टू ऑक्सीजन पर पॉजिटिव, और यहाँ पर भी क्या है? ओ एच टू ऑक्सीजन पर पॉजिटिव। तो ये नेगेटिव चार्ज क्या करेगा? यहाँ से एक प्रोटॉन लेगा, यहाँ से एक प्रोटॉन लेगा, और फाइनली हमको क्या मिल जाएगा? हमको मिल जाएगा C H two, C H two, O H, O H, diol मिल गया, सिन डायोल। वो भी कैसा डायोल है? सिन डायोल। सिन, सिन का मतलब क्या है? एक ही साइड पर। जब दोनों हाइड्रोक्सिल समूह कहाँ हो? एक ही साइड पर उपस्थित हो। जब दोनों हाइड्रोक्सिल समूह कहाँ उपस्थित हो? एक ही साइड पर उपस्थित हो, तो इसे क्या कहते हैं हम? सिन डायोल कहते हैं। क्या कहते हैं हम? सिन डायोल। तो ये सिन डायोल बना, यानी कि यहाँ पर दो तरीके के हमारे कंफर्मेशन होते हैं, एक सिन होती है और एक एंटी होती है। तो यहाँ पर एंटी नहीं बनता, यहाँ पर क्या बनता है? सिन बनता है। हालांकि अगर हम प्रीवोस्ट और वुडवर्ड लेते हैं वहाँ पर चेंज हो जाता है, प्रीवोस्ट के साथ एंटी बनता है, वुडवर्ड के साथ सिन बनता है, है ना।
ओस्मियम टेट्रोक्साइड के साथ भी सिन डायोल बनता है, एल्कलाइन के एमएनओ के साथ भी सिन डायोल बनता है, वुडवर्ड के साथ भी सिन डायोल बनता है, लेकिन प्रीवोस्ट के साथ एंटी डायोल बनता है। यानी कि जितने भी रिएक्शंस हैं ये स्टीरियो स्पेसिफिक हैं। कैसे हैं? स्टीरियो स्पेसिफिक। हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं, वो आप देख लीजिए। स्टीरियो स्पेसिफिक का मतलब ऐसे रिएक्शन जिनमें केवल एक ही प्रोडक्ट बनता हो मेजर, ठीक है, एक ही प्रोडक्ट बनता हो वही हमारा मेजर प्रोडक्ट हो, तो उसे क्या कहते हैं, ऐसे रिएक्शंस को बोलते हैं स्टीरियो स्पेसिफिक। लेकिन अगर हमारे पास ऐसे प्रोडक्ट बन रहे हैं, एक मेजर बन रहा है और एक माइनर बन रहा है, यानी दो प्रोडक्ट बन रहे हैं, एक तो ज़्यादा में बनेगा एक कम अमाउंट में बनेगा, तो ऐसे रिएक्शंस स्टीरियो सेलेक्टिव कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? स्टीरियो सेलेक्टिव। तो ये जो रिएक्शन है ये कैसा है? ये स्टीरियो स्पेसिफिक है, क्योंकि यहाँ पर एक ही तरह का आइसोमर बन रहा है, एंटी नहीं बन रहा, केवल कौन सा बन रहा है? सिन डायोल बन रहा है। तो ये जो रिएक्शंस हैं ये कैसे होते हैं? स्टीरियो स्पेसिफिक। यहाँ लिख देती हूँ कैसे होते हैं ये, स्टीरियो स्पेसिफिक। यानी कि अगर हमने एल्किन सिस ली है तो सिन बनेगा, एंटी ट्रांस ली है तो एंटी बनेगा, है ना। वही चीज़ कि हमारा जो सबस्ट्रेट है वो कैसा है। तो इस तरह के रिएक्शन क्या होते हैं? स्टीरियो स्पेसिफिक होते हैं। आगे आ जाके आप ये वर्ड बहुत पढ़ोगे, अभी तो बीएससी में हो, एमएससी में जाओगे तो बहुत पढ़ोगे stereo specific, stereo selective, stereo specific, तो आपको पता होना चाहिए, थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए क्या होते हैं ये, ठीक है। मिटा दूँ मैं, समझ में आया यहाँ पर क्या हुआ, समझ में आया या मैं दोबारा साफ साफ समझा दूँ? एक्चुअली बहुत हौश पौश हो गई है ना इसलिए। चलिए देखते हैं आगे, आपको दोबारा समझना हो तो मैं दोबारा समझा देती हूँ क्या हुआ है यहाँ पर, क्योंकि नीचे बहुत हौश पौश हो गई थी। ये है हमारी alkene C S two C S two, ये था manganese M N double bond O double bond O O minus K plus O minus K plus, ठीक है। ये था, यहाँ पर डबल बॉन्ड था, ये ऑक्सीजन पर अटैक करेगा, ये लोन पेयर यहाँ जाएगा और जैसे ये बॉन्ड टूटेगा ये बॉन्ड यहाँ आ जाएगा, तो क्या बनेगा हमारे पास, ये हमारे पास बना सी ओ ओ, किससे जुड़े हुए हैं ये, manganese, O minus K plus double bond O, यहाँ पर एच टू एच टू, इसका नाम क्या दिया हमने, इसका नाम दिया मैंगनेट एस्टर। फिर इसकी रिएक्शन किससे कराई, एच टू ओ से। एच टू ओ के तो कितने भी मॉलिक्यूल हो सकते हैं, जैसा थोड़ी ना हमने एक ही मॉलिक्यूल लिया हो, हम तो पानी लिया है, पानी में तो एच टू के हज़ारों मॉलिक्यूल्स होंगे, है ना। तो एक मॉलिक्यूल क्या करेगा, ऐसे ऊपर से अटैक करेगा, यहाँ पर अटैक करेगा, ये बॉन्ड यहाँ पर ब्रेक हो जाएगा। ऐसे ही दूसरा एच टू ओ का मॉलिक्यूल क्या करेगा, ऑक्सीजन के लोन पर यहाँ से अटैक करेंगे और ये बॉन्ड टूट कर कहाँ आ जाएगा, ऑक्सीजन पर आ जाएगा। तो ये क्या बना, C H two C H two, ये बना ओ माइनस और ये बना ओ माइनस, क्योंकि ये बॉन्ड इस पर टूट कर आ गए, ओ माइनस ओ माइनस, और यहाँ पर क्या बना M N H H oxygen पर क्या आ गया? Plus O H H oxygen पर क्या आ गया? Plus O minus K plus double bond O. अब ऑक्सीजन पर प्लस तो स्टेबल नहीं होता, तो क्या करेगा? ये यहाँ से प्रोटॉन ले लेगा और ये यहाँ से प्रोटॉन ले लेगा, तो फाइनली हमको क्या मिल जाएगा? C H two, C H two, O H, O H plus क्या बना हमारे पास? बना M N O H, O H, O minus K plus double bond O. तो इसका नाम क्या है? इसका नाम क्या है? H two M N O four, है ना। तो इस तरह से ये बना। तो यहाँ पर हमारे पास क्या बन गया? ये जो डायोल बना इसको क्या बोलते हैं हम? सिन डायोल। तो आपको मैकेनिज्म समझ में आ गया होगा। तो जहाँ पर भी एल्कीन दी हो, चाहे कोई सी भी एल्कीन हो, चाहे ये वाली एल्कीन हो, चाहे कोई सी भी एल्कीन हो, और क्या दे रखा हो? एल्कलाइन के एम एन ओ फोर दे रखा हो, तो आप इसी तरह से रिएक्शन कराएंगे, मैग्नेट एस्टर बनाएंगे और उस पर एच टू ओ का अटैक कराएंगे, तो इस तरह से रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगी। आगे देखते हैं, मिटा दूँ, ठीक है। आगे देखते हैं, अगर हमारे पास ऐसे दिया हो C S three, C double one C, C S three, ठीक है, एच एच, और क्या दे दिया हो? यही दे दिया हो के एम एन ओ फोर। क्या दे दिया हो? के एम एन ओ फोर। हम जानते हैं क्या होगा, ये डबल बॉन्ड हट जाएगा और उसकी जगह पर यहाँ पर क्या आ जाएगा? C, C S three, C S three, O H, O H, syn diol बन जाएगा, सिन डायोल। और ये कैसा है? वन टू ग्लाइकॉल। क्या है ये? वन टू ग्लाइकॉल या वन टू डायोल कह लो, ठीक है। ये बन जाएगा, एच टू ओ भी रहेगा, और ये कैसा रहेगा? एल्कलाइन के एम एन ओ फोर, ठीक है, क्योंकि एच टू ओ की भी जरूरत पड़ेगी। तो इस तरह से चाहे कोई सी भी एल्कीन दी गई हो, सब्सटीट्यूटेड हो, अनसब्सटीट्यूटेड हो, इसकी रिएक्शन करेंगे, मैग्नेट एस्टर बनाएंगे और उससे क्या बनेंगे? डायोल बनेंगे। इस तरह से हम रिएक्शंस करेंगे। अब हम देखते हैं दूसरा, ऑस्मियम टेट्रोक्साइड से कैसे होते हैं रिएक्शंस, ठीक है। किसे देखेंगे? ऑस्मियम टेट्रोक्साइड से। तो मैं ये मिटा देती हूँ पूरा। आगे देखते हैं, हाइड्रोक्सिलीकरण ही करना है, लेकिन अब दूसरा रिएजेंट लेना है, ऑस्मियम टेट्रोक्साइड लेना है। तो सेकंड देखते हैं हम, osmium tetroxide O S O four, O S O four की एल्कीन से अभिक्रिया द्वारा डायोल, वो भी कैसे? सिन डायोल, सिन डायोल का निर्माण होता है। ये सिन और एंटी वाली बात हायर स्टडीज़ में आएंगी, जब आप एमएससी पढ़ जाएंगे वहाँ पर तो आपको स्टीरियोकेमिस्ट्री दिखानी पड़ेगी, ये सिन है या डायोल, सिन है या एंटी बना है। तो देखते हैं ये कैसे होती है रिएक्शन। मान लो हमारे पास ये एल्कीन है, C S two double bond C H two, इसकी रिएक्शन हम कराएंगे ओ एस ओ फोर से। क्या बनेगा हमारे पास? बनेगा C H two O H, C H two O H, one two ग्लाइकोल, या इसका नाम क्या है, इथिलीन ग्लाइकोल। कॉमन नेम से बुलाएं तो क्या बन गया हमारे पास, इथिलीन ग्लाइकोल बन गया। अब ये रिएक्शन कैसे हुई, ये रिएक्शन भी बिल्कुल वैसे ही होगी जैसी हमारी पहली रिएक्शन हुई है, जैसी कि हमारी पहली रिएक्शन हुई है। कैसे होगी, क्या है, इसको खोल कर देख लें, मैकेनिज्म देख लें। ये है ओ एस ओ फोर, ये कैसा होगा, double bond O, double bond O, double bond O, ये है ऑस्मियम टेट्रोक्साइड, ठीक है। ये यहाँ पर अटैक करेगा, ये यहाँ पर अटैक करेगा, वही reaction C C H two H two O O, किससे जुड़े हुए हैं, ऑस्मियम। अब यहाँ पर मैंगनीज की जगह ऑस्मियम आ गया, तो इसका नाम होगा, इसका नाम क्या लिखेंगे हम, नीचे लिख देती हूँ, क्या है ये, ऑस्मेट एस्टर। क्या है, क्योंकि यहाँ पर ऑस्मियम धातु है इसलिए इसका नाम क्या है, ऑस्मेट एस्टर, ऑस्मेट एस्टर। आगे हम क्या लेंगे, जलीय विलयन लेंगे, लेकिन सोडियम बाइसल्फाइड, सोडियम बाइसल्फाइड का जलीय विलयन। सोडियम बाइसल्फाइड का काम क्या है भाई, सोडियम बाइसल्फाइड क्यों ले रहे हैं हम, सोडियम बाइसल्फाइड, ये जो ऑस्मियम टेट्रोक्साइड है ये बहुत महंगा रिएजेंट है। अगर हम इसमें एक ही इस रिएक्शन में ख़त्म हो गया, खर्च हो गया, तो फिर हम बार बार कितना लाएंगे, बहुत महंगा पड़ता है, ये कॉस्टली होता है ना। तो हमको हमारे जो रिएक्शन कराते हैं हम ऑस्मियम टेट्रोक्साइड के साथ, कुछ ऐसा भी हमें रिएजेंट लेना पड़ता है जो क्या कर देता है कि इस ऑस्मियम, यहाँ पर हम देखें ऑस्मियम कितना है, प्लस एट ऑक्सीकरण अवस्था में है, ठीक है। अब ये क्या कर देगा, एल्कीन को तो वो कर देगा, लेकिन इसकी खुद की ऑक्सीकरण अवस्था कम हो जाएगी, मतलब इसका खुद का क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा। तो रिडक्शन हो जाएगा तो हमें कोई ऐसा रिएजेंट चाहिए जो वापस से इसे ऑक्सीडाइज कर दे ऑस्मियम टेट्रोक्साइड में, क्योंकि हम बार बार कहाँ से लाएंगे, बहुत कॉस्टली होता है। तो इनका काम क्या है कि ये जो हमारा रिएजेंट था osmium tetroxide O S O four, उसको रीजनरेट करते हैं। क्या करते हैं, दोबारा पैदा करते हैं, दोबारा उसको ऑक्सीकृत करते हैं, रीजनरेट करते हैं, ठीक है। तो हमने लिया सोडियम बाइसल्फाइड का जलीय विलयन, जलीय विलयन लिया है, एच टू होंगे, तो एच टू के तो बहुत सारे मॉलिक्यूल होंगे, एच टू के बहुत सारे मॉलिक्यूल होंगे, लोन पेयर यहाँ अटैक करेगा, ये यहाँ जाएगा, लोन पेयर यहाँ अटैक करेगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इसे बना दूँ यहाँ पर C S two, C S two, O H और ये क्या ओ एच, मैं डायरेक्ट लिख दे रही हूँ ओ एच ओ एच। आपको पता है यहाँ पर एच टू ओ से ओ एच माइनस तो यहाँ अटैक करेगा, यहाँ से एच टू पूरा अटैक करेगा, लेकिन ओ एच माइनस जो बनेगा वो क्या कर लेगा, यहाँ से एच प्लस ले लेगा, बिल्कुल पिछली बार की तरह। तो मैं बार बार रिपीट नहीं कर रही हूँ, मैंने डायरेक्ट लिख दिया। ये एच टू ओ यहाँ पर जाएगा, ये बॉन्ड ऐसे टूटेगा, यहाँ पर ओ माइनस माइनस आएगा, ये एच टू ओ में जैसे यहाँ पर जुड़ेगा ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज आएगा, वहाँ से क्या ले लेगा, एच प्लस ले लेगा, तो ये बन जाएगा, ठीक है। क्या बन जाएगा हमारे पास, हमारा डाइऑल बन गया, ठीक है।
कैसा डायोल है ये? सिन डायोल, इसी का ही नाम क्या है? इथिलीन ग्लाइकॉल। ठीक है, तो इस तरह से बनते हैं। मैंने एक स्टेप मिसिंग कर, मैंने एक स्टेप मिसिंग नहीं, अब जानबूझ के नहीं लिखा है क्योंकि बार बार क्या लिखूंगी, आपको एक बार में समझ में आ जाना चाहिए रिएक्शंस कैसे होती हैं, कोई भी बार बार नहीं बताएगा। आप जब हायर स्टैंडर्ड्स पे जाओगे, अभी तो मैं एक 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 स्टेप आपको बता रही हूँ, लेकिन जब आप हायर स्टैंडर्ड्स पे जाओगे तो बहुत सारे स्टेप स्किप कर दिए जाते हैं क्योंकि वो अंडरस्टूड होते हैं, ऑलरेडी अंडरस्टूड होते हैं कि ये ऐसे ही हुए होंगे, ये ऐसे गया होगा, तो वो बच्चों को पहले से पता होना चाहिए। बहुत से बच्चे होते हैं हायर क्लासेस में पहुंच जाते हैं और वो जो इसके स्टेप स्किप हो गए उन्हें पता ही नहीं चलता कि यहाँ पर हुआ क्या, ये बना कैसे। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कुछ स्टेप हम स्किप भी कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर इवेंचुअली ऐसा हुआ होगा, तुमको पता होना चाहिए। मैंने पिछले रिएक्शन में दिखा चुकी हूँ कि यहाँ पर क्या हुआ होगा। ठीक है, तो ये हमने देखा डायोल का फॉर्मेशन। मान लो हमारे पास इस तरह से एल्कीन दे रखी हो, C H three C H double bond C H two, और ये दे रखा ओ एस ओ फोर, यहाँ पर दे रखा हो सोडियम बाइसल्फाइट का जलीय विलयन, और कह दिया हो यहाँ पर क्या आएगा, सोडियम बाइसल्फाइट का जलीय विलयन, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेम तरीके से रिएक्शन होगी, बस यहाँ पर क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड हटाकर उसकी जगह क्या लगा देंगे, यहाँ जुड़ा हुआ C H three C H two, यहाँ पर क्या आ जाएगा ओ एच, और यहाँ पर भी क्या आ जाएगा O H, C H O H. तो ये क्या बन गया, डायोल बन गया। तो कोई भी एल्कीन हो, बस उससे क्या बनाना है, सिन डायोल बनाना है। क्या करना है हमें, सिन डायोल बनाना है। तो इस तरह से हम एल्कीन से डायोल का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन देखेंगे और इनकी प्रॉपर्टीज़ देखेंगे एल डायोल्स की। अब ये चैप्टर खत्म होने को है, बहुत कुछ ज़्यादा बचा नहीं है इस चैप्टर में। जल्दी ही कुछ लेक्चर्स और, पाँच या छः लेक्चर्स और, फिर ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, फिर हम देखते हैं अगली यूनिट शुरू करें। या ये जो यूनिट है ये तीन पार्ट्स में है, एक में अल्कोहल, एक चैप्टर अल्कोहल का है, एक चैप्टर फिनोल का है, और एक चैप्टर जो है आपका ईथर्स का है। ठीक है, अल्कोहल, फिनोल्स और ईथर्स के तीनों के अलग अलग चैप्टर है, लेकिन यूनिट एक ही है। तो मतलब एग्जाम में क्या होगा, एग्जाम में एक एक हर चैप्टर से एक एक क्वेश्चन आएगा, आपको करना तो कोई एक ही है ना। जैसे एक यूनिट में दो पार्ट होते हैं तो आपको अटैम्प्ट तो कोई एक यूनिट ही कर, एक पार्ट ही करना होता है ना। तो अब ये आपके ऊपर है कि मैं फिनोल कराऊँ या नहीं कराऊँ, या फिर अगली क्या कहते हैं, अगला ये यूनिट खत्म होने के बाद अगली यूनिट यानी कि जो पहली यूनिट है जो बच्चों बहुत फरमाइश कर रहे थे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम वाली, वो शुरू करें। तो वो मुझे कमेंट में बता दीजिएगा कि जब अल्कोहल ख़त्म हो जाए तो हम फिनॉल को पढ़ें, अगला चैप्टर पढ़ें इसका, या फिर हम नेक्स्ट यूनिट शुरू करें। ठीक है, तो अभी के लिए thank you.